I'm ready.
दोस्तों game of bitcoins चैनल के साथ अगर आप जुड़े हैं तो आपको मालूम होगा कि चैनल पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलती है ब्लॉकचेन गेम्स की, जहां पर काफ़ी सारे प्ले टू अर्न गेम्स मैंने आप लोगों के लिए रिव्यू किए हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आपका एक भी वीडियो ऐसा मिस ना हो। आज जिस प्ले टू अर्न गेम के बारे में बात करने वाला हूँ उसका नाम है wizardia और ये एक metaverse play to earn game है विद MAGIC REWARDS। तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा कि आप आज की डेट में भी यहाँ पे NFTs परचेज करके कैसे यहाँ से अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। हालांकि गेम लॉन्च होने में अभी टाइम है और GENESIS NFTs आज आपको डिस्काउंट पर भी मिल रहे हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो एंड तक देखना मत भूलिए। तो सबसे पहले वेबसाइट के थ्रू स्क्रॉल थ्रू कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो इस गेम में आने वाली हैं, क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आप आके ट्रेलर देख सकते हैं जिससे आपको गेम का एक आइडिया मिल जाएगा कि किस टाइप का गेम प्ले आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि ये सिनेमैटिक ट्रेलर है बट डेफिनेटली वर्थ वॉचिंग है, क्योंकि इससे आपको एक फील आ जाती है कि किस टाइप के आप ग्राफिक्स एक्सपेक्ट करेंगे, किस टाइप के कैरेक्टर्स होंगे, किस टाइप का गेम प्ले होगा और कैसे आप यहाँ पे आके अर्निंग वगैरह स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये ट्रेलर ज़रूर देखिए। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो है फोर्थ राउंड ऑफ NFT सेल चल रही है। यहाँ पे 396 NFTs जो हैं वो बाय हो चुके हैं आउट ऑफ 4000। पहले तीन राउंड जो हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे सोल्ड आउट हो चुके हैं। तो ये अर्ली इन्वेस्टर्स राउंड हैं जो डिस्काउंट पर मिल रहे हैं। कैसे परचेज करना है, कैसे आप अर्निंग कर सकते हैं, इसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे, बट पहले बाकी सारी चीज़ें देख लेते हैं। Immerse yourself into the play to earn magic of Wizardia. It is a play to earn online role playing strategy game है। तो ये एक रोल प्लेइंग स्ट्रैटेजी गेम है with unique NFTs at its core. Players को जो रिवॉर्ड मिलेगा, they will get rewards from Wizardia by monetary investments. They will also be paid for time and effort investments into the game. तो या तो आप इन्वेस्ट करके यहाँ से अर्निंग जनरेट कर सकते हैं या फिर अपना टाइम और एफर्ट अगर डिवोट करेंगे, गेम खेलेंगे, तब भी आप यहाँ से अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे कुछ मोड्स हैं गेम प्ले के। पीवीपी मोड है और पीवीई मोड है। ये कॉमनली आपको जितने भी ब्लॉकचेन गेम्स हैं वो उसमें देखने के लिए मिलता है। तो एक टर्न बेस्ड बैटलर है विद आरपीजी एलिमेंट्स, जिसमें आप कैरेक्टर प्रोग्रेशन कर सकते हैं, आर्टिफैक्ट जो भी आपके पास होंगे उनको अपग्रेड कर सकते हैं और क्राफ्टिंग भी कर सकते हैं, यानी कि दो तीन चीज़ें मर्ज करके उसको अपग्रेड कर सकते हैं या फिर एक को ही लेवल अप कर सकते हैं। तो बीच बीच में स्क्रीनशॉट्स हैं, इस टाइप के कैरेक्टर्स होंगे जिसके थ्रू आप गेम खेलेंगे। जो भी आपके पास NFTs होंगे, चाहे तो आप उनको लेवल अप करके या तो फिर सेल कर सकते हैं या फिर उनसे गेम कर सकते हैं प्ले। सेल करने के लिए और ट्रेड करने के लिए, या फिर यहाँ पे रेंटिंग सिस्टम भी है वो आप wizardia की एन मार्केट प्लेस से कर पाएंगे जब भी ये मार्केट प्लेस लॉन्च होगी। तो metaverse play to earn game with magic rewards, सात जो है अर्ली इन्वेस्टर्स राउंड होंगे, जिसमें से अभी राउंड फोर चल रहा है जैसे मैंने आपको दिखाया। अब यहीं पे आपको बाय अरीना genesis NFT का एक बटन मिलेगा और यहाँ पे कैलकुलेट रेवेन्यू भी मिलेगा। तो सबसे पहले तो अगर आपको एनएफटी अभी परचेज करना है तो यहाँ पे एनएफटी सेल पेज है, यहाँ पे आपको अभी फ़िलहाल पाँच परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप लिंक के थ्रू जाएंगे जो मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में डाला है। फ़िलहाल एक एनएफटी गेम का आपको मिल रहा है point five five six eight nine B N B का। यहाँ पे आप बाइनेंस स्मार्ट चेन वॉलेट से या फिर बाइनेंस स्मार्ट चेन पर आके इसको खरीद सकते हैं। पेमेंट ऑप्शंस में आपके बी एन बी है, यू एस डी टी है, यू एस डी सी है। आपको बी एन बी से पे करना है। जितने भी आपको एन एफ टीज़ यहाँ पे लेने हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद पेमेंट करने के बाद आपके वॉलेट में एन एफ टी आएगा। और अच्छी बात यहाँ पे ये है कि आप ऑटोमेटिक स्टेकिंग रिवॉर्ड्स अर्न करना शुरू कर देंगे जैसे ही आप एन एफ टी यहाँ पे परचेज़ करेंगे। और गेम लॉन्च होने के बाद आपको पैसिव रॉयल्टीज़ मिलेंगी from every battle transaction after the arena launch. तो यानी कि गेम जब लॉन्च हो जाएगा, जितनी भी बैटल्स प्ले आउट करी जाएंगी उस पर भी आपको यहाँ पे पैसिव अर्निंग जनरेट होगी। यानी कि ये genesis nft जो है वो पैसिव अर्निंग जनरेट करेंगे। अब कितनी अर्निंग आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पे इन्होंने कैलकुलेटर दिया हुआ है। कैलकुलेट रेवेन्यू पे जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक कैलकुलेटर यहाँ पे खुल जाएगा। यहाँ पे मान लीजिए आपने एक एनएफटी जो है वो बाय किया है, फ़िलहाल हम अभी हैं राउंड फोर में, ऐसे ही राउंड फाइव सिक्स में आप देख सकते हैं प्राइस बढ़ रहा है। तो राउंड फोर में आपकी जो इन्वेस्टमेंट होगी वहाँ से अगर आप सिर्फ एक एनएफटी बाय करते हैं, फ़िलहाल यहाँ पे जो प्राइस सेट है वो है फोर्टीन सेंट्स, बट अगर आप असली में देखेंगे तो अभी wizardia का जो टोकन है गेट डॉट आई ओ पे यहाँ पे लिस्टेड है और ये सत्रह सेंट अभी चल रहा है। बट कैलकुलेटर के पर्सपेक्टिव से अभी यहाँ पे जो है चौदह सेंट है। अगर मैं इसको यहाँ पे बढ़ा के सत्रह सेंट कर देता हूँ, या मान लीजिए यहाँ पे अट्ठारह सेंट कर दिया, अगर डेली एक्टिव प्लेयर्स यहाँ पे जो हैं तीस हज़ार हैं, यानी कि तीस हज़ार लोग जो हैं गेम खेलते हैं डेली, तो अगर आप इस पर कैलकुलेट करेंगे तो आपको यहाँ पे मंथली आर ओ आई जो है वो sixty four point six four percent होगी, यानी कि मंथली रेवेन्यू आपका सिक्सटी फाइव डॉलर्स होगा। अब ये सब कुछ बहुत सारे वेरिएबल्स हैं यहाँ पर जो आपको देखने पड़ेंगे, कितने लोग यहाँ पे खेलते हैं, क्या टोकन का प्राइस होगा, कितने एन एफ टीज़ आपके पास हैं, कितने पे आपने ख़रीदा है। बट डेफिनेटली अगर आप ये चीज़ें अभी करते हैं और इतने प्लेयर्स खेलना शुरू कर देते हैं तो आप इतनी अर्निंग जो है यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक प्रोजेक्शन है, ये कोई फिक्स नहीं है कि इतना ही आप अर्न करेंगे, बट डेफिनेटली इससे आपको आइडिया लग सकता है कि गेम आपको कितना यहाँ पे जनरेट करके दे सकता है। बट ये सिर्फ यहाँ पर आपका पैसिव रिवॉर्ड है, यानी कि जो आप गेम खेलेंगे उसके थ्रू जो अर्निंग करेंगे वो यहाँ पे अभी अकाउंटेड फॉर नहीं है। अब गेट डॉट आई ओ पे जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे टोकन ऑलरेडी लिस्टेड है, बट अगर आप टोकनॉमिक्स देखना चाहते हैं WZRD जो कि टोकन है उसके टोकनॉमिक्स अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको पूरी एक टेबल मिल जाएगी कि सीड राउंड में कितने थे, प्राइवेट राउंड में कितने थे, STAKING से कितना अर्निंग होगी, टीम्स एडवाइजर्स का जो भी है यहाँ पे ब्रेकअप आपको दिख जाएगा। अब यहीं पे नीचे आपको दिख जाएगा फंड एलोकेशन की पाई चार्ट में कितने यहाँ पे रिवॉर्ड्स जो हैं, कितने टोकन्स हैं, किस किस एस्पेक्ट के लिए यहाँ पे एलोकेटेड हैं। अब टोकन से ही लिंक्ड है यहाँ पे, आप टोकन जो आप अगर जाके परचेज़ करते हैं अभी तो आप उसकी STAKING भी यहाँ पे कर सकते हैं। और यही पेज यहाँ पे आया है up to 114% A P Y staking rewards. Stake करने के लिए आपको यहाँ पे staking dot wizardia dot I O पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे आप जो भी टोकन्स आपने परचेज़ किए हैं उनको भी अभी स्टेक करके अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। तो इस पेज पे बेसिकली आपको अपना वॉलेट कनेक्ट करना है, जो भी आपके टोकन्स होंगे। मान लीजिए आपने हज़ार यहाँ पे टोकन्स जो हैं वो बाय किए हैं, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कितने महीने के लिए आपको यहाँ पे लॉक करना है। अगर आप 12 महीने के लिए यहाँ पे टोकन्स लॉक करते हैं तो आपको 114% जो है वो ए पी वाई मिलेगी। अगर आप 4 महीने के लिए करते हैं तो आपको 31% मिलती है। तो ये भी एक ऑप्शन है पैसिवली यहाँ से अर्निंग जनरेट करने का अभी। अब अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको जो STAKING REWARDS मिल रहे हैं उसके कॉरस्पॉन्डिंग आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कुछ स्पेशल एन एफ टी प्राइजेस के लिए भी आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो डेफिनेटली गेम लॉन्च होने से पहले ही यहाँ पे अच्छी खासी अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ हैं अगर इसमें आप अभी पार्टिसिपेट करते हैं तो। अब इसके बाद और कुछ चीज़ें यहाँ पर देखते हैं क्या-क्या चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये न्यूज़ कवरेज जो हुई है वो है, डिटेल्स, टीम की डिटेल्स यहाँ पर हैं। नीचे आप एडवाइज़र्स देखेंगे तो काफ़ी वेल नोन एडवाइज़र्स हैं यहाँ पे। टीम इलूवियम के यहाँ पे एडवाइज़र हैं, founder at Mars four, launch pad director, तो ये इनके एडवाइज़र्स हैं। साथ ही साथ इन्वेस्टर्स अगर आप देखेंगे तो इन्वेस्टर्स भी काफ़ी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग हैं, जहाँ पे आपको A U twenty one capital, engine starter, trust swap, trust pad, Vendetta capital और डच crypto इन्वेस्टर्स जैसे इन्वेस्टर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जो काफ़ी आपको फेमस और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में भी देखने को मिलेंगे। तो रोड मैप की अगर मैं बात करूँ तो Q one twenty twenty two में जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब जो नेक्स्ट यहाँ पे है Q three twenty twenty two तक, यानी कि नेक्स्ट छः महीने के अंदर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि listing in tier one centralise exchange, global tournament, base building, market place और कम्युनिटी जो टारगेट है वो छः लाख लोगों तक का यहाँ पे पहुँचने का है। बट अगले तीन महीने के अंदर ही आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे बैटल अरीना गेम का जो अल्फा है वो लॉन्च हो जाएगा, साथ ही साथ टूर्नामेंट सिस्टम भी यहाँ पर लॉन्च हो जाएगा। फुल गेम लॉन्च और मोबाइल ऐप जो बहुत क्रिटिकल है, काफ़ी लोग सिर्फ मोबाइल पर ही खेलते हैं गेम्स यहाँ पर, वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस ईयर एंड तक ये सारी चीज़ें यहाँ पर अचीव कर दी जाएंगी। तो ऑल इन ऑल फिलहाल आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि आप GENESIS NFTs जो हैं वो डिस्काउंट पर आके परचेज़ कर सकते हैं, उनको स्टेक कर सकते हैं और वहाँ पे आपको रिवॉर्ड्स मिलने लग जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप टोकन को अलग से खरीद के स्टेक करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर ऑप्शन है। बट एन के साथ आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलती है कि STAKING REWARDS तो आपको मिलेंगे ही, साथ ही साथ जब गेम लॉन्च हो जाएगा तो वहाँ पे भी आपकी PASSIVE EARNING जो है वो स्टार्ट हो सकती है। अगर टोटल नंबर ऑफ NFTs की हम बात करें तो यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार ही टोटल NFTs होंगे जो over the period of seven rounds यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। यहाँ पे कुछ अर्निंग मैकेनिक्स भी यहाँ पे लिखे हैं, जैसे ऑटोमेटिक STAKING है seventy six point eight percent A P Y, और जितनी भी फाइट्स होंगी जैसे मैंने आपको बताया था उसमें आपको रिसोर्सेज, wizardia tokens, REWARDS और स्किल मास्टरी के अलग से यहाँ पे NFT रॉयल्टीज़ जो हैं वो जनरेट होके मिलेंगी। और भी ज़्यादा डिटेल में जाना है तो नीचे आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि कब क्या-क्या आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कितनी APY यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो PASSIVE INCOME पर्सपेक्टिव से काफ़ी कुछ है यहाँ पे अर्न करने का, बट डेफिनेटली आपको अपनी खुद की रिसर्च करनी है। चीज़ें यहाँ पे मटेरियलाइज होंगी कि नहीं, कितनी होंगी, वो सब टाइम ही बताएगा। बट मेरी तरफ से कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, आपको अपने डिसीजंस जो हैं वो खुद लेने हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।